नमस्कार, मेरा नाम मोहम्मद शमीम और आज की वीडियो में हम बात करेंगे सितंबर अक्टूबर में tamatar ki kheti kaise karen. तो टमाटर की खेती का लगभग हर पॉइंट कवर करने का प्रयास करूंगा। बने रहिए वीडियो के साथ में, वीडियो को पूरी देखिए। तो वीडियो स्टार्ट करने से पहले एक रिक्वेस्ट कि अगर अभी तक आप हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किए हो या हमारे चैनल पे नए हो तो सबसे पहले चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को दबा लीजिए। किसान भाई चलो वीडियो को स्टार्ट करते हैं। देखिए, टमाटर की खेती करने के लिए लगभग साल में कई बार इसकी खेती की जाती है। ठंडी में, गर्मी में, बारिश में, हर मौसम में टमाटर की खेती की जाती है। लेकिन कब कब लगाया जाता है टमाटर, सबसे पहले इस बात पे हम चर्चा कर लेते हैं। देखिए, जो ठंडी में टमाटर तैयार होते हैं, जैसा आप देख रहे हैं टमाटर की खेती लग चुकी है और ये नवंबर का महीना है। टमाटर पूरे हरे भरे दिख रहे हैं, पेड़ बड़े हो चुके हैं और कुछ छोटे पेड़ भी आपको दिखाई पड़ रहे होंगे। तो ये जो ज़्यादा बड़े पेड़ दिख रहे हैं ये सितंबर में लगे थे और जो थोड़ा छोटे पेड़ दिख रहे हैं ये अक्टूबर में लगे। ये आपको ठंडी में फल देना चालू कर देंगे और गर्मी के जब स्टार्ट होएगी ज़्यादा गर्मी, उसके पहले ही ये फल ख़त्म हो जाते हैं। फरवरी मार्च तक ये ख़त्म हो जाते हैं। और एक दूसरी खेती होती है टमाटर की, जो कि आपको गर्मी में फल देती है। हाई टेम्परेचर का जो टमाटर होता है वो आपको एकदम मई जून में फल देता है। उसकी खेती कैसे करना है हमारे चैनल पे वीडियो है, आप जाके विजिट कर सकते हैं। आज हम बात करेंगे सितंबर अक्टूबर में जो टमाटर लगाए जाते हैं उसके बारे में। सितंबर अक्टूबर में जो टमाटर लगाए जाते हैं ये लगभग बारिश का आखिरी दौर रहता है। और इस बात पे आप ध्यान रखिए कि जब बारिश नहीं हो रही है, बारिश कम हो गई है, तब आप अपने खेत की तैयारी करना चालू कर दीजिए।
आप अपने खेत की जुताई अच्छे तरीके से करवाइए, कंपोस्ट या गोबर की सड़ी हुई खाद का प्रयोग कीजिए और अच्छे तरीके से खेत की जो मिट्टी है उसको भुरभुरी करवा लीजिए। खेत की तैयारी जब हो जाए तब आप उस खेत में मैनुअली बेड बनवा लीजिए। मैनुअली का मतलब फावड़े और आदमी की सहायता से। आपको मशीनरी बेड नहीं बनाना है, क्योंकि इसकी जो दूरी होती है, अंतराल जो होता है इसके बेड का, वो मशीन से शायद उतना मेंटेन नहीं हो पाता है। इसलिए आप एक मीटर की दूरी बना के आप बेड पूरे खेत में छोटे-छोटे टाइप के बेड बनवा लीजिए। मशीन से ऐसे छोटे-छोटे बेड नहीं बन पाते हैं। अगर आप बनाने की कोशिश करेंगे तो उसमें आपको मैनुअली काफ़ी मेहनत करना पड़ेगा, जिससे आपका लेबर चार्ज बढ़ जाएगा। इसलिए आप फावड़े और मनुष्य के ज़रिए बनवाएंगे तो थोड़े कम लागत में अच्छे से बन जाएगा। फिर उस बेड पे आप टमाटर के जो पौधे हैं, जो नर्सरी तैयार किए हैं आप, उसे रोपाई करवा दीजिए। एक एक फीट की दूरी पे एक एक पौधा लगवा दीजिए। जब पूरे खेत में पौधे अच्छी तरीके से लग जाएं तब आप तुरंत सिंचाई करा दीजिए। सिंचाई इस तरीके से कराइए कि पूरा बेड डूबने ना पाए और हर बेड में अच्छी तरीके से पानी पहुंच जाए और इतनी मात्रा में पानी रहे कि जब वो मिट्टी पानी को खींचे, सोखे, तो बेड में नमी बन जाए, लेकिन बेड पानी से गलने ना पाए। इस चीज़ का ध्यान रखिए। इसमें गोड़नी हो जाए, गोड़ने लायक हो जाए खेत, मतलब मिट्टी कुछ दिन के बाद में, हफ्ते दस दिन में सूख जाएगी और कुछ गोड़ने लायक हो जाएगा, तब आप इसको गुड़ाई करवा दीजिए। अच्छी तरीके से कुदाल से पूरे टमाटर के खेत की गुड़ाई करा दीजिए। गुड़ाई कराने के बाद में आप रासायनिक खाद का प्रयोग कर दीजिए। रासायनिक खाद डालने के बाद में इन बेडों को आप फाइनली अच्छे से बना दीजिए फावड़े के ज़रिए, जो बोलते हैं कि मिट्टी चढ़ाना। इस समय अच्छे तरीके से मिट्टी चढ़ेगा और जो नाली रहेगी बढ़िया साफ़ हो जाएगी और जो बेड है अच्छे से मोटा सा मजबूत बेड बन जाएगा। उसके बाद में आप जब पूरा बेड बन जाए तो आपको वापस सिंचाई करना है। फिर आपके पौधे जो हैं बढ़िया अच्छे हरे भरे दिखने लगेंगे, थोड़ा बड़े हो जाएंगे। फिर जब मिट्टी टाइट होने लगे, मिट्टी कुछ टाइट हो जाए तो आपको इस पे एक सेटअप बनाना होता है। सेटअप कैसे बनाना है हमारे चैनल पे वो भी वीडियो है, वो भी आप जाके देख सकते हैं। सेटअप बाम्बू मतलब बांस, लोहे का तार और रस्सी की ज़रूरत होती है, जो पतली रस्सी होती है जिसे सुतली बोलते हैं, इन सब चीज़ों की ज़रूरत होती है। इसके ज़रिए से इसके ज़रिए से आपको सेटअप बनाना रहता है। आप बेड पे तीन तीन मीटर की दूरी पे एक बांस गाड़ दीजिए बर्मा के ज़रिए होल बना के, और उनमें थ्री लेवल तार बांध दीजिए। और जब पौधे आपके छोटे हैं अभी तो उन पौधों को उस सुतली में बांध के और उस सुतली का दूसरा छोर जो है, जो फर्स्ट लेवल का तार है नीचे का है, उसमें बांध दीजिए, ताकि पौधा इधर उधर ना जाए और जब बड़ा हो तो उसी तार के सहारे से सीधा ऊपर को रहे। इसी प्रकार जब और बड़े पौधे हो जाएं तो आपको दूसरे तार में बांधना है। फिर पौधे और बड़े हो जाएं तो आपको तीसरे तार में बांधना है। तीसरे तार में बांधने का मतलब आपके कमर के ऊपर या कमर के आसपास पौधे पहुंच चुके रहते हैं। मान लीजिए इससे भी बड़े पौधे हो गए, कभी-कभी किसी किसी खेत में देखा गया है कि इससे भी बड़े पौधे हो जाएं, तो आपको एक और तार बांधना पड़ेगा जो फोर्थ लेवल का होता है। ये लेकिन बहुत कम होता है, कभी-कभी होता भी है। तो आपको ये सेटअप तैयार करके उसके ऊपर पौधों को ऐसे सेट करना रहता है और खाद और सिंचाई आपको बराबर करनी रहेगी।
इसके अलावा आपको दवाइयों का छिड़काव भी करना रहेगा। अच्छी तरीके से हमेशा उसमें देखभाल करते रहिए, दवा का छिड़काव करते रहिए। टमाटर की खेती में दवा का बहुत बड़ा महत्व होता है। दवा का छिड़काव अगर नहीं करेंगे तो टमाटर में विभिन्न प्रकार के रोगों का प्रकोप देखा जा सकता है। कब कौन सी दवा डालना है, इसका परामर्श आप अपने नज़दीकी कीटनाशक केंद्र से लेके उन दवाओं का प्रयोग कर सकते हैं। टमाटर की खेती में अलग-अलग बीमारियाँ देखी जाती हैं अलग-अलग अवस्था में। जैसे वो पौधा अवस्था में है तब, जब परिपक्व अवस्था में है तब, और जब उसमें फल फूल आने की अवस्था है, जब उसमें फल आ चुके हैं, जब तक टमाटर टूट नहीं जाते हैं पक्के, और जब से टमाटर लगाया जाता है, इस पूरी अवस्था में आपको दवाइयों का इस्तेमाल करना पड़ता है। आप देखे होंगे टमाटर की खेती में हर तीसरे दिन दवा का छिड़काव किया ही जाता है। किसी न किसी दवा की छिड़काव होती रहती, कभी बीमारी की, कभी फूल की, कभी फल की, कभी फल पकने की, कभी फल बड़ा होने की, हर प्रकार की दवाओं का प्रयोग किया जाता है। टमाटर जब उसमें फल आ जाते हैं कच्चे छोटे-छोटे, तो उसे बड़ा करने के लिए भी दवा का छिड़काव करना पड़ता है। दवा का छिड़काव करेंगे तो जो छोटे-छोटे टमाटर हैं वो दो दिन में आप देखेंगे तो एकदम बड़े-बड़े टमाटर हो जाएंगे, और उसकी मात्रा बहुत कम होती है दवा की जो उसमें छिड़काव किया जाता है। आपको कीटनाशक केंद्र के जो संचालक रहेंगे वो आपको बताएंगे क्या मात्रा है, कितने खेत में कितना डालना पड़ता है, क्योंकि अगर ज़रा सा भी ज़्यादा हो जाता है वो दवा तो जो फल हैं वो बहुत ही फूक जाते हैं, बड़े हो जाते हैं और फट जाते हैं, टेढ़े मेढ़े हो जाते हैं। आपको सुडौल अवस्था में नहीं मिलेंगे, अच्छी अवस्था में नहीं रहेंगे, जो दिखने में बढ़िया गोल गोल अच्छे दिखें, चिकने, इस अवस्था में नहीं दिखेंगे जब आपकी दवा का डोज अगर ज़्यादा हो गया तो। इसलिए बिना परामर्श का आप दवा का प्रयोग ना कीजिए और परामर्श आप ज़रूर लीजिए। इस प्रकार से आप टमाटर की खेती करके उसका देखभाल कर सकते हैं। तो किसान भाई, वीडियो पसंद आई है तो वीडियो को लाइक कर दीजिए और चैनल पे नए हो या हमारे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को दबा लीजिए। कुछ पूछना है तो कमेंट कीजिए। अगली वीडियो में फिर मिलेंगे। नमस्कार।